नमस्कार जोहार स्वागत आप सबका परिक्षा साथी में सीजेल एक्जामेनिशन को ले करके वस्तु इस्तिती फिर से पहले की तरह बन गई है चात्र परेशान है जैसे कि लगतार दस साल से हैं ठीक है चुनाव से पहले जब चुनाव यहां पर स्टार्ट नहीं वहाता उस मैंने भी यह बात अपने चैनल से आपको यह बताया था उन्हीं नेताव के द्वारा यह भी बोला गया था कि जब चुनाव का केंपेन चलेगा उस दौरान ही माननिया मुख्यमंत्री स्री चमपई सोरेन जी किसी एक मंच से खास करके यहां स्पेसिफिक सीजियल के लिए कि वो घोसना करेंगे लेकिन अब तक आधा चुनाव जार्खंड के द्रिष्टी कोन से कंप्लीट हो चुका है साथ सीटों पर चुनाव हो गया बाकी और साथ सीटे बची है और ले देके दो फेस बचा हुगा है ठीक है अभी तक तो कोई घोसना एज सच उन्होंने सीजि की मेंबर ने फोन भी किया था उन लोगों की प्लानिंग यह है कि चार जून चार जून के बाद बहुत जल्द एक आंदोलन जे एससी ऑफिस के समक्ष करना है ठीक है और उसमें काफी भीड की आवश्यक्ता पड़ेगी एक बहुत बड़े लिवल पर आंदोलनों का जिसस चार्चाय चल ही रही है लेकिन यह एक प्रकार का छल है ठीक है यह सरकार बिल्कुल छात्रों को छलने का काम कर रही है उनका बोलावा बात वह लोग कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं और ऐसी सिच्वेशन में बहुत सारे लोग में देख रहा हूं यूट्यूब पर और बा बहुत सारे लोग बहुत गर्व से बोल रहे हैं कि जीत जाएगी संभावना इसकी फिलाल बहुत कम है बहुत कम है लेकिन अगर ऐसा होता है ठीक अगर यह लोग साथ से आथ सीते जीत जाते हैं इनका मनुबल और ज्यादा बढ़ेगा जो भी थोड़ा बहुत भी काम होना है पाच्छे महिने में वो कोई भी काम नहीं हो गया कि बहुत इस पस्ट मैसेज इनके पास जाएगा कि रोजगार और छात्र यह कभी भी चुनाव में जीत और हार डिसाइड नहीं करते हैं खास करके गटबंधन के लिए तो बिल्कुल भी नहीं अगर भाजपा की सरकार ह काम करती तो उनको लॉस हो जाता लेकिन गटबंधन को इस तरह की चीजों से लॉस नहीं होता है और ऐसे में अगर वो सीटें जीत जा रही है जारकन में साथ से आठ तो सोने पर सुहा का ए ठीक है बिल्कुल इस परस्ट मैसेज है ठीक है चुनाव जीत रहे है अगर वो ज कि तुम्हारी जिंदगी जो अभी है उसी प्रकार से आगे बरेगी हो सकता है कि उससे और ज्यादा बत्तर हो जाए तो बहुत ज्यादा उत्साहित नहीं होना है मैं दो महीं तरफ के लोगों को बोल रहा हूं चाया भाजपा सपोर्टर है चाया आप कॉंग्रेस की सपोर् और मौच इन्हीं दोनों का होना है पाच साल यह करेंगे फिर पाच साल वह करेंगे यह सिफ्ट होता रहेगा राज्यों में और केंद्र में और ले देखिए जो आम जनता है जो कॉमन पृपल है उनका जो स्थितिय वही रहना है अभी भी टाइम है जो लोग कारिकरता की करते हैं उस चीज से बाहर ने के लिए और क्या सही है क्या गलत है वह देखने का प्रयास करिए ठीक है बहुत सारी लोग यह बोल रहे हैं कि देख लेते हैं चार जुन तक गटबंदन की सरकार आई कि उसके बाद छे महिना के अंदर कॉंग्रेस तीस लाख रोजगार देने वाली है मतलब मुझे हसी भी आती है और अब कोई ग्रेजिवेट लड़का इतना नादान कैसे हो सकता है इतना भोला बाला कैसे हो सकता है अब भोला बाला बोलना तो ठीकने जोगा उसको बेवकूफ बोला जाएगा जो इस प्रकार से आस लग रोजगार का बादा किस ने किया है कॉंग्रेस ने किया है ठीक है यह कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टों में डाला है ना तो आरजडी ने डाला है ना तो आपके यूपी वाले अखलेस ने डाला है ठीक है ना मंताब एनरजी का यह चुनाओ मैनिफेस्टों किसी का नह कुन कि तीसलाग नौक्री यह लोग दे दें अगर यह प्रयास भी करेंगे तो बाकी पार्टियां अपना सपोर्ट वापस ले लेगी क्योंकि उनको पता है कि अगर यह तीसलाग नौक्री दे देते हैं तो पूरे देश में कॉंगरेस स्ट्रोंग होगा और कॉंगरेस का होती है तो ब्स पी और एस्पी को नुकसान है ठीक और ये चीजे छेत्रिय पार्टिया बहुत अच्छे से जानती है इसलिए इतने बेवकुफी वाली बाते नहीं करनी चाहिए अगर इनका एक सम्मिलित मैनिफेस्टो होता ये गटबंधन की सरकार जो है इनका सब का मिला कर इन सब चीजों पर लोग अपने इस्तर पर भी विचार कर सकते है छारखंट सबसे बड़ा एक्जेम्पल है देखिए आप मुख्यमंत्री जी ने क्या बोला था ठीक है बहुत सारे समस्चा इनके सामने आई कोरोना का काल भी था उसके बाद बाचपाने भी बहुत जादा करने का प्रियास के वह सब चीज़े एक तरफ है लेकिन फिर भी अगर यह प्रियास करते तो अटलिस्ट नौकरी दे सकते थे ठीक है पांच लाग नौकरी आप नहीं दे पाते कम से कम एक लाग तो देही सकते थे आप देखिए इन्होंने क्या-क्या वादे किये थे सरकार अगर आपको याद होतों वेरुजगारी भत्ता देंगे सब को लौकरी देंग और तमाम यह प्रखें वादे क्या एक भी वादे यह सरकार पूरा करपाई जो इन्होंने छात्रों से और बरुजगारों से किया था एक भी वादे इन्होंने पूरे नेक वही घठ्वन्तन क करना है वही चीज़ अभी देश के केंद्र को ले करके वही फिलिंग सब के मन में है जब दस साल देख लिए मुझी जी आप थोड़ा सा चेंज किया जाए मैं change हो या ना हो इसके पक्स में कुछ भी नहीं हूँ अगर change होता है उसमें मैं खुश हूँ नहीं होता हुश हूँ दोनों ही situation में अपन satisfied है ठीक है लेकिन आप लोग भी चीजों को visualize करिए क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है और मैं फिर से बोल रहा हूं जारकन उसमें सबसे best example है एक exam कराने के लिए आपको repeatedly प्रोटेस्ट करना पड़ रहा है ठीक है उसके बाद भी exam हो नहीं पा रहा है और आप रोजगार के मुद्धे पर फिर उसी पार्टी को वोट भी कर देते हैं ती बेवकुफी है और इस बेवकुफी का लाव पॉलिटिकल पार्टी हमेशा से उठाते आ रही है आगे भी मैं बहुत सारे screen shots मेरे पास जमा होगा है बहुत सारे लोग बहुत तरह तरह की दावे कर रहे हैं मैं किसी को उसमें demoralize यह इस तरह की बात नहीं है मैं देखूंगा कि किसकी बात सत्य निकलती है किसका तुक्का सठीक बैठता है किसका तुक्का गलत बैठेगा बहुत सार किसका सठीक बैठा आकलन बहुत सारी लोग बाचपा को 375 सीट भी दे रहे हैं बहुत सारी लोग 200 सीट दे रहे हैं देखता है चार जुन को बहुत ज्यादा दिन अब बचने किया है आने वाले दस दिन में सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और सीजन के लिए जो भी कारान भी होगा ऺंद फॉखर soährt उसके बाद भी चार से पांच महिना बच रहा बहुत लंबा समझ होता है और इस पांच महिने में सरकार बहुत आ्राम से अपना कारी काल निकाल लेगी छात्रों को इग्डॉर करके यह तो पॉसिराल नहीं होने वाला थो ठीक है कु इसा हम लोग प्रेही कर सकते हैं वोसे फिलाल अभी कोई संभावना लग नहीं रहे हैं ठीके बहुत उम्मीद था बहुत ज्यादा उम्मीद था कि यह लोग जूल लास्ट यह जुलाई फर्स्ट विक तक एक्जाम ले लेंगे कि खुद मैं बोल रहा हूं ना खुद पॉलिटिकल पार्टी के नेता इस तरह कास्वासन दे रहे था लेकिन शाहिद मैं भूल ही गया था कि जब यहां मुख्यमंत्री की बात की कोई वैल्यू नहीं है तो इन छोटे मोटे नेताओं की और कारी करताओं कि क्या उकात होगी अब एक्जाम एसे डेट में हो रहा है कि आप मान के चलिए एक्जाम निकल ली गया है हाथ से ठीक है जो लोग इस पेसिफिक सीडीप्यों की तयारी कर रहे है उनको बहुत लाव मिलने वाला है आपके इस एक्जाम की तयारी कर रहा है साथ आपका आकलन चुनाओं को लेक किया करें मिलते हैं किसी और वीडियो में अपता के लिए टेक क्यार गुडबाए